नमस्कार किसान सातियों आप सभी के चैनल एडवांस किसान में आप सभी का हार्दिक स्वागत है आज मैं आपको बताऊंगा थाई एपल बेर की खेती कैसे करते हैं हमने अमारे बगीची के अंदर 40-50 की कौंटिटी के अंदर थाई एपल लगा रखा है जो कि ग्रिन थाई पल बेर के अंदर थाई ग्राव की क्वालेटे आते है दो अनली के यमितली में की अंदर की यह cutting है, देखों यहाँ से यह cutting हो रखी है जैसे आप देख पा रहे होंगे इस cutting पे से जो यह plastic पन्नी लगी रधी है इसको सबसे पहले आपको अठा देना है, ठीक है दो मैने के बाद में आपको यह काम करना है उससे पहले आपको यह काम नहीं करना है कि आसपास आपको साबसपाई रखनी है एक किसी तरह की खरपतवार यहाँ पे नहीं हो गए देखिए यहां से मिट्टी देखिए हैं कि sounds टैपल को लेनीं ठीक है तो इस तरह कि आपको इसके आसपास हाई रखनी है मिट्टी रख दूसरी बात आपको मैं बताता जो manly रोग आते हैं उन रोगों के बारे में हाला कि अपने बगीचे के जितने भी पोदे हैं सारे स्वस्त हैं क्योंकि उनके अंदर मैं एक विसेश तकनीक का यूज करता हूँ एक तो मैं water supply के लिए मैं drip irrigation का यूज कर रहा हूँ सबसे manly drip irrigation का यूज करता हूँ देखिए यह मैंने कल पानी लगाया था इसके अंदर तो अभी आप देख पा रहे होंगे कि बहुत ज़्यादा नमी है यहां पर और यह पोदे के लिए बिल्कुल ठीक है तो पनी आपको क्या करनी है अठा देनी है इन पोदो की अभी पनी अठी नहीं किन किन पोदो कोई कोई पोदो की बाकि आपको यह अठा देनी है ठीक क्योंकि रेनी सीजन आपका जा चुका है इस बज़े से अभी आपको कोई दिक्कत नहीं है और इस पोदे की आप देख रहे होंगे, बहुत ही जबर्दस्त ग्रौध है, बहुत ही शांदार ग्रौध है, अम्मा आपको अपने तीसरे पौधे के पास लेके जाता हूँ, ये पौधा आप देख पा रहे होंगे, ये पौधे के पास आपको एक तो क्या करना है, इसके सपोर्ट के लिए, इसक कि इसको सहरा बना रहे लगा रहे और इसके अंदर आप फ्लावरिंग भी चालू हो चुकी है देख पारे होंगे आप इसके अंदर आभी फ्लावरिंग चालू हो गई है और बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग आ रही है छोटे-चोटे पौदों में हलाकि इस बार हम इनका को तो से ही आपको खटादेने हैं, अभी हम थोड़े बाद में हटाएंगे, इसके बाद में हम अपने एक चौथे फेड़ के पास आपको और दिखाते हैं, और जो मेनली जो रोग होता है, जो रोग होता है, इनके अंदर रोग के बारे में मैं बात करूँ, तो इस पौदे के अंदर हाथ देख पारे होँगे इसके अंद्र कुछ रोग आया हुआ है एक पति छेदक इसमें आपके क्या होती है पती के लिए आपकोनी चीज करनी है इसके अंदर आपको हर फाद्रा दिन के अंदर नीव-0 का इस-प्रेज जरूर करनाए नीव-0 का इस पॉदा से नीम-5,00x पीम के अंदर जो नीम ओयल होता है या तो होममेड हो या फिर कहीं भी किसी दुकान पर आपको अवेलेबल हो जाए इस पोदे की ग्रॉध देखिए आप टू मंस का पोदा है और ये ग्रॉध देखिए फ्लावरिंग लगातार जारी है और कितना स्वस्त पोदा है ये कितना स्वस्त पोदा है किसी तरह की इसके अंदर कोई विमारी देखने को मिल नहीं रही बहुती अच्छा फूटान लगातार बना हुआ है और फ्लावरिंग आप देखी पा रहे होंगे तो दो महीने के पोदे के अंदर ये सबसे मुनाफिकी खिती है आपकी इपल बेर की अगर आपको और चाहर आते नहीं है अब सबसे जाधर बिमारी आती नहीं कर रहा हूं watering लागातार मतलब 3-4 दिन के अंदर मैं इनके अंदर watering कर रहा हूँ क्योंकि मुझे इस बार इनके फल तो मुझे लेने नहीं है तो इस वज़े से मैं इनके watering अगर किसी को फल लेना हो तो आपको watering क्या कर देनी है और रोक देनी है अगर आपके पौदे बड़े हैं और आपको फल लेना है तो उसकी watering आपको नहीं करनी है यह इस तोर पर आपको याद रखना है इसके अलावा एक चीज और बताता हूँ जो आपकी cutting है इस cutting के नीचे से जितने भी आपकी यह रूट निकल के आती है इनको आपको क्या कर देना है और खास तोर पर एक चीज द्यान रखनी है आपको खरपतवार बिल्कुल नहीं रखनी है तो यही आज के वीडियो के अंदर कुछ परामर्स था कि आपको किस तरह से इन पौदों की क्या करनी है देखबाल करनी है तो यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा किसानों को इसका लाब मिल सके धन्यवाद थैंक्यू सो मच